नमस्कार दोस्तों, HARYANASARKAR की बड़ी घोषणा है दोस्तों, आप भी बन सकते हैं HCS. तो दोस्तों अब अगर आप चाहते हैं कि हम HCS बन जाएं तो HCS बनने के लिए आपको क्या करना होगा, तो इसके बारे में जानिए पूरी खबर। सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी के साथ विश्लेषण सहित आंकड़े हमारे पास हैं। तो ये MANOHARLAL खट्टर की जो CABINETMEETING थी उसका बहुत बड़ा फैसला आज आप लोगों के बीच में मैं साझा करने जा रहा हूं दोस्तों इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को बिना रुके बिना स्किप किए हुए कंटिन्यू देखते रहें, ताकि जो जो आपको अपडेट मैं बताने जा रहा हूं वो पूरी की पूरी आपको समझ में आ जाए। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है दोस्तों, लेकिन मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से और बारीकी से समझाऊंगा। इसके अलावा जो कैंडिडेट अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो वो जल्दी से नीचे रेड बटन को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि हम हर रोज़ आप लोगों के लिए एजुकेशनल वीडियो के साथ-साथ अपकमिंग नोटिफिकेशन एग्ज़ाम के लेके आते रहते हैं, जो सबसे ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहते हैं और सबसे पहले आपको हर आंकड़ों से अपडेट रखते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं पहली बार यानी कि फर्स्ट टाइम इन हरियाणा लिखित परीक्षा होने जा रही है दोस्तों। HPSC को भेजने हैं आवेदन, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन को आवेदन भेजने हैं अब इस लिखित परीक्षा के लिए। तो जो Group - C के कर्मी हैं वो बन सकेंगे HCS. इसके अलावा जो पोस्ट रहेंगी HCS के लिए तो वो रहेंगी दोस्तों 18 पदों पर होने जा रही है भर्ती। तो इसके बारे में कौन-कौन आवेदन कर सकता है और कौन-कौन आवेदन नहीं कर सकता, तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं सारी जानकारी। तो बने रहें दोस्तों हमारे साथ ऐसे ही। तो देख सकते हैं आप, Group - C के कर्मचारियों के पास हरियाणा सिविल सर्विसेज HCS अफसर बनने का मौका है दोस्तों। HCS रजिस्टर सेकंड के 18 पदों की भर्ती की जाएगी। इसमें प्रदेश के क्लर्क, असिस्टेंट आदि Group - C के कर्मचारी 8 जुलाई तक आवेदन कर सकेंगे। इस माह के तीसरे सप्ताह में परीक्षा होनी संभावित है दोस्तों। पहले इस कैटेगरी में सीधे आवेदन के बाद इंटरव्यू से ही चयन किया जाता था, लेकिन अब परीक्षा जोड़ दी है। सरकार ने बजट सत्र में इसका विधेयक भी पास किया था। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पहली बार ऐसा होने जा रहा है। ये खट्टर सरकार के अंदर ऐसी चीज़ें पॉसिबल हुई हैं, यानी कि बहुत ही पारदर्शिता का काम कर रही है सरकार। तो हम इस सरकार के इस कार्य को तहे दिल से हमारे यूट्यूब चैनल के परिवार की तरफ से अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों आगे देख सकते हैं कौन-कौन आवेदन कर सकता है इसके लिए। तो इसके लिए जो आवेदन कर सकता है, Group - C में कम से कम 8 साल की सर्विस पूरी होनी चाहिए और आपकी एज 50 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। कर्मचारी पर अनुशासनात्मक कार्यवाही नहीं चल रही होनी चाहिए और विजिलेंस जांच पेंडिंग ना हो। और शैक्षणिक योग्यता दोस्तों आपकी ग्रेजुएशन होनी ज़रूरी है। इसके अलावा अप्लाई कौन नहीं कर सकता ये भी सबसे ज़रूरी है। तो हरियाणा विधानसभा, पंजाब एवं Haryana high court, district court के कर्मचारी इसके अंदर आवेदन नहीं कर सकते। तो उन दोस्तों को मैं समा चाहूँगा कि आप इसके अंदर आप अप्लाई नहीं कर सकते, तो इसके अलावा सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। कंडीशन क्या है दोस्तों, आपके पास ग्रेजुएशन प्लस आठ साल का एक्सपीरियंस और उम्र आपकी पचास साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। फ्रेश कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई नहीं कर सकता दोस्तों। ग्रुप सी के कर्मचारियों का ही प्रमोशन किया जा रहा है दोस्तों HCS की भर्ती के ऊपर, जो बहुत बड़ा काबिल तारीफ़ इस सरकार का बड़ा फैसला है, जिसका हम तहे दिल से अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, हर तरह की अपडेट को पाने के लिए, एजुकेशनल वीडियो को पाने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप हमारे लिंक को फॉलो कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फॉलो, ट्विटर के ऊपर। और इसके अलावा आप जितने भी सोशल मीडिया नेटवर्क्स हैं उन सभी के माध्यम से आपको हम ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाने की कोशिश करते हैं, ताकि आप रहें सबसे आगे और सबसे पहले और सबसे तेज़। तो सबसे स्ट्रिक्ट जानकारी अगर आपको पसंद आई है दोस्तों तो आप वीडियो को लाइक करना मत भूलें, वीडियो को शेयर करना मत भूलें, ताकि जो कैंडिडेट्स ग्रुप सी के लिए एक्सपीरियंस होल्डर हैं तो वो HCS के लिए अप्लाई कर सकें। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।